दोस्तो Redmi ने लॉंच कर दिया है अपना Redmi Y3 जो Amazon पे 30 अपरेल से 12 बजे से मिलना स्टार्ट हो जाएगा और अगर आप बात करते हैं क्या ही under 10,000 best selfie phone है तो definitely मैं आपको बुलूँगा हाँ काफी अच्छा ये phone है 9,999 रुपे के अंदर मिल जाता आपको 32 मेगा पिक्सिल की selfie के साथ लेकिन अगर हम बात करें overall package के क्योंकि अगर हम phone की बात करते हैं तो इस वीडियो में संदीप और चाल का ना में टेक वानी बिना वक्द हुआ वीडियो को फटावर्ट स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम specification के बात करेंगे और क्या upgrade हुआ है Y2 के मकाबले तो screen के अगर बात करते हैं 6.26 inches का आपको HD plus display देखने को मिल जाता है ब्लू ब्लैक और रेड कलर जो है रेड कलर अपके थोड़ा से इंप्रूव किया है पहले कुछ जादे चठखीला होता था लेगिन अपके रेड कलर जो है थोड़ा सा मदे रिदम में रखा है dot notch display आपको देखने को मिल जाता है अगर प्रोसेसर की बात करते है तो snap drain का 632 का प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है जो कि नया नहीं है काफी time से phones के अंदर use होता आ रहा है दो variant आपको देखने को मिल जाते है 3GB RAM 32GB storage और 4GB RAM और 64GB storage जो 3GB RAM 32GB storage है वो आपको 9999 रुपे का देखने को मिलता है और 4GB RAM और 64GB storage वाला आपको 11,9999 रुपे का देखने को मिलता है 4000 mAh की बैटरी संदर आपको देखने को मिल जाती है साथ ही अगर मैं main camera की बात करता हूँ वाला कि main camera तो उसका selfie है लेकिन फिर भी rear की अगर बात करते है तो 12MP प्लस 2MP का आपको rear camera देखने को मिल जाती है और 32MP की आपको दमदार selfie देखने को मिल जाती है अब दोस्तों अगर Redmi Y2 से अगर मैं comparison करूँ तो उसकंदर आपको 5.99 इंचिस का display देखने को मिलता था और selfie के अंदर आपको 16MP camera देखने को मिलता था तो rear में तो इन्होंने घटा दिया है लेकिन selfie में उन्होंने बढ़ा दिया है और snapdragon का 625 का processor आपको देखने को मिल जाता था बैटरी जो 3880 MHC थी fingerprint scanner और face unlock दोनों आपको देखने को मिलते था इसके अंदर भी देखने हो मिलता है हाला कि इसके अंदर इन्होंने ये बोला है कि 360 degree मतलए camera कैसे भी रखो तो face unlock हो जाता है कोई बहुत extraordinary feature नहीं है बट चलो ठीक है आप किसी भी angle पे रखे तो easily आपका face unlock हो जाएगा security कितनी tight है वो तो जब launch होगा phone आ जाएगा आतमे तो definitely देखेंगे बाकी MI का fingerprint scanner जो है वो काफी fast काम करता है अब बात कर लेते हैं market में जो और अभी competitor available है तो मैं बात करता हूँ सबसे पहले तो अगर मैं 10,000 रुपे खर्च कर रहा हूँ तो Realme U1 एक ऐसा competitor है आज की तारीक में जो processor के मामले में जिसके अदर आपको Helio का P70 processor देखने को बजाएगा तो definitely Y3 से जो है काफी अच्छा performance आपको करके दे देगा और अगर मैं screen quality की बात करो तो उस नदर आपको 6.3 inches की full HD plus display देखने को मिलता है दोस्तो Redmi Y3 के अंदर आपको HD plus याने की 720p का display देखने को मिलता है जबकि Realme U1 के अंदर आपको 6.3 inches के अंदर full HD plus याने की 1080 pixel आपको देखने को मिलेंगे और processor जैसे में आपको बताया है कि उस नदर 632 का इस नदर P70 का processor है तो definitely आप PUBG वगरा बहुत आसानी से खेल सकते है screen quality काफी अच्छी है performance भी काफी अच्छी है बात करते है main camera की तो इस नदर आपको 13MP plus 2MP का rear camera देखने हो मिल जाएगा और 25MP का आपको जो है selfie camera देखने हो मिलता है जो कि Sony के IMX sensor के उपर चलता है तो definitely sensor बहुत अच्छा है और performance आपको काफी अच्छी मिलने वाले camera की भी selfie की भी साड़े 3000mH की battery आपको देखने हो मिल जाए क्योंकि ये Helio P70 के processor पर चलता है जो कि AI में काफी अच्छा performance देता है अगर आपने Helio P70 के बारे में नहीं detail में देखा है तो मैंने एक video बनाया में उपर link में दे रहा है उसमें जाकर आप देख सकते हैं Face unlock और fingerprint दोनों आपको इसकंदर support देखने हो मिल जाएगा इसकंदर भी 9999 और 11999 दो model आपको देखने हो मिलते हैं पिक्सला camera है और definitely इन दोनों से बहुत अच्छी जो है picture लेके देता होगा अगर आप Samsung के भी top end cameras की बात करते हैं तो 8-8-10-10 megapixel की selfie camera होता है जो flagship camera में बात कर रहा हूँ flagship जो phones होते हैं और definitely इन से बहुत अच्छी पिक्चल लेके देखते हैं तो ये बिल्कुल एक company वाले ना कई बारे इतना पागल बनाते हैं आज की तारिक में मैं आज launch देख रहा था उसके दस मिनट इस चीज पर लगा दिये कि क्योंकि आपकी selfie जो है शेकी ना हो इसलिए आप hand gesture से आप picture ले सकते हैं ये हमने कमाल की feature जो है Redmi Y3 में launch कर दिये भाई पिछले 5 साल से ये feature में यूज कर रहा हूँ कोई ऐसा कमाल दमाल आपने feature launch नहीं कर दिया है कि आपने hand दिखाया है आप selfie बोलो कुछ बो smile चीज बोलो आज के 50 ऐसे function आते हैं जिससे लोग selfie ले सकते हैं बिना हिलाए वे phone को या बिना touch की हुए किसी key को तो ऐसा कोई amazing नहीं है और रही बात इस चीज की कि अगर कोई आपको ये बोलता है कि हमने Sony का IMX sensor जैसे मैं Realme 3 के बारे में भी पूरा proper बोलूँ है जो 3 Pro जो आया है या फिर U1 की बात करें अगर आप ये सोचते हैं कि हमने 60 का sensor launch कर दिया इसी के अंदर Realme 3 Pro के अंदर भाई वो Realme 3 Pro है उसके अंदर वो performance नहीं आएगी जो OnePlus 60 के अंदर आने वाली है बहुत सारी चीज़े काम करती है सिरफ Megapixel काम नहीं करते हैं सिरफ सेंसर काम नहीं करता है software भी, hardware भी 50 ही जाती है तो ऐसे में थोड़ा सा smart decision हम ले सकते है और best phone अपने ले सकते है अगर budget 10,000 से नीचे का है तो definitely आप मैं एक हुआ Realme U1 को एक बार ज़रूर देख लीजेगा क्योंकि उसके आपको Helio का P70 का process देखने को मिलने वाला है performance काफी अच्छी मिलेगी Full HD Plus आपको display देखने को मिलेगा और phone भी काफी अच्छा है लग-बग neck to neck चल रहा है price बगर है, सबको same है configuration, सबको same है processor अच्छा है, screen अच्छी है, थोड़ी सी आपको overall आपको जाधा advantage उसके अदर मिलने वाली है तो this is totally up to you कि आप कौन सा decision लेते है बाकी phone launch हुआ है मैंने detail में आपको बता दिया है बाकी एक इनोंने और phone launch के Redmi 7, उसके बारे मैं दूसरी वीडियो में बात करूँआ अगर आपको वीडियो पसंदा है तो like जरूर कीजेगा और चल के साथ बने रहेगा सब्सक्राइब को बटन दबा देजी लाल रन का है उसको अगर आप ग्रे कर देंगे तो बहुत satisfaction मिलती है मैं जलती मिलता हम आपसे next वीडियो के अंदर और हाँ दोस्तो एक और phone है इसी range के अंदर अगर वही 9999 और 11993GB 32GB 4GB 64GB Redmi का Note 7 6.3 इंचीज का आपको Full HD Plus डिस्पले उसके अंदर देखने को मिलने वाला है और Snapdragon 660 का process देखने को मिलने वाले है जो कि काफी अच्छी performance आपको देदेगा 12MP प्लस 2MP का आपको rear camera देखने को मिलेगा साथी 13MP का आपको front camera देखने को मिलेगा 4000 image की battery है, fingerprint, face unlock दोनों आपको देखने को मिलने वाले है तो ये phone भी काफी अच्छा है सेम range के अंदर मिलने वाला है तो 3 मैंने आपको phone बता दिये है Realme U1, Redmi Note 7 और Redmi Y3 आप पूरी तरीकी से chart देख लिजगा इस वीडियो का आप rewind करके देख सकते है आपको कौन सा phone पसंद आता है नीचे comment में जरूर लिखिएगा मैं जल्दी मिलता हूं आपसे next वीडियो में